Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। तो देखिए, परीक्षावाणी महाकुंभ का भाग छः है। हमारा परीक्षावाणी पुस्तक का अध्याय तीन चल रहा था और अध्याय तीन बहुत ज़्यादा विस्तृत है। उत्तराखंड का ऐतिहासिक अध्ययन, ये परीक्षावाणी का चैप्टर है जो। इसमें हमने लास्ट टॉपिक देखा, उत्तराखंड का जो कुमाऊं का चंद वंश था, उससे जुड़े महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी तथ्य देखिए। यहाँ पर परीक्षावाणी के साथ साथ मैं आपको अन्य additional exam point of view से महत्वपूर्ण जो फैक्ट होते हैं उनको भी डिस्कस करता हूँ। इसलिए परीक्षावाणी सीरीज या परीक्षावाणी जो महाकुंभ है ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके उत्तराखंड के आगामी परीक्षाओं के लिए, ठीक है। ये वाला जो टॉपिक है, इस टॉपिक में थोड़ा टाइम लगेगा, मैं पहले ही बता चुका था। उसके बाद फिर हमारे जितने भी अन्य चैप्टर आएंगे उन चैप्टर को हम बड़ी जल्दी कर लेंगे फिर, ठीक है, ज़्यादा लंबे नहीं जाएंगे वो। लेकिन ये ऐतिहासिक अध्ययन वाला टॉपिक थोड़ा महत्वपूर्ण भी है और यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं और एग्जाम में जो क्वेश्चन बन सकते हैं ज़्यादा या जो राजा महत्वपूर्ण है, जो शासक महत्वपूर्ण है, उनके जो महत्वपूर्ण फैक्ट है उनको डिस्कस करना आवश्यक हो जाता है। तो आज हम बात करेंगे गढ़वाल के परमार या पंवार वंश के बारे में, ठीक है। तो हमने देखिए कत्यूरी शासन पढ़ा था दोस्तों, कत्यूरी शासन हमने पढ़ा। कत्यूरी शासन के बीच में ही दोस्तों बहु अराजकता का काल आ जाता है। तो बहु अराजकता के काल में हम देखते हैं, ये उत्तराखंड का अगर मैप की मैं बात करता हूँ, ठीक है, एक तरफ मानस खंड है, एक तरफ केदारखंड है। तो बहु अराजकता में क्या होता है, जो कत्यूरी शासक है या कत्यूरी शक्ति है वो छिन्न भिन्न हो जाती है। देहरादून में एक चक्रा का वंश चल रहा होता है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे दुमक का वंश भी चल रहा होता है। गंगा द्वार में अलग ही राजा बैठा हुआ है। चांदपुर गढ़ी में अब आज गढ़वाल का परमार वंश शुरू हो जाएगा। चांदपुर गढ़ी चमोली में एक राजा आएगा, जैसे हमने चंद वंश में पढ़ा, एक राजा आया था काली कुमाऊं में और यहीं बस गया वो। ऐसे ही हमारा चांदपुर गढ़ी में भी एक राजा आएगा दोस्तों, ठीक है। उस समय जो चांदपुर गढ़ी का राजा था भानु प्रताप था, उसके समय एक राजा आएगा कनकपाल और वो यहीं पे बस जाएगा। और यहीं अगर हम बात करते हैं, गोविशाण में अलग राजा बैठा हुआ था, इसमें भोट प्रदेश में अलग राजा था, दानपुर जो बागेश्वर का उत्तरवर्ती क्षेत्र है यहाँ पे अलग राजा है, कत्यूर घाटी में हमारे जो बेसिक कत्यूरी शासक है वो राजपाट कर रहे हैं, ठीक है। गंगोली में हमारा मणकोटी राजा बैठा हुआ है, काली कुमाऊं में चंदवंश चल रहा है और यहाँ दक्षिणी भाग जो है हमारे काली कुमाऊं का, वहाँ पे कुछ खस राजा भी बैठे हुए थे। तो ये उस समय की पूरी स्थिति थी जब ये दो राजयुगों का उदय होता है उत्तराखंड की धरती में। कौन कौन से? एक तरफ कुमाऊं में चंदवंश और दूसरी तरफ गढ़वाल में हमारा परमार वंश, ठीक है। तो चलिए अब देर न करते हुए शुरू करते हैं आज गढ़वाल का एक ऐतिहासिक वंश हमारा पंवार या परमार वंश भी इसी को कहा जाता है, ठीक है। परमार या पंवार वंश एक ही बात है, याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे इसका। तो सबसे पहले यहाँ पे भी देखिए दोस्तों, हमेशा बोलता हूँ मैं उत्तराखंड इतिहास के अलग अलग जो राइटर हैं वो अलग अलग मत देते हैं, बहुत ज़्यादा मतभेद हैं। एटकिंसन, हरिकृष्ण रतूड़ी, बैकेट, सुदर्शन शाह ये बोलते हैं कि पंवार वंश का जो संस्थापक था वो कनकपाल था, ठीक है। कौन था? कनकपाल था। कौन कौन बोलते हैं? एटकिंसन, हरिकृष्ण रतूड़ी, बैकेट और सुदर्शन शाह। जबकि हार्डविक, मोलाराम और शिव प्रसाद डबराल जी बोलते हैं भैया कि अजय पाल ही पंवार वंश का वास्तविक संस्थापक था।
हालाँकि अजय पाल वास्तविक संस्थापक था, उसने गढ़वाल का एकीकरण किया। क्वेश्चन कभी एग्जाम में बनता है कि पंवार वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था, तो फिर आप अजय पाल के साथ ही जाएंगे। लेकिन गढ़वाल या चांदपुर गढ़ी में मूलतः नींव किसने डाली थी पंवार या परमार वंश की, तो हमारा आंसर हो जाएगा कनकपाल। ठीक है, तो सबसे पहले कनकपाल से ही शुरुआत करते हैं दोस्तों। तो देखिए गुर्जर देश दिया है यहाँ पे, गुर्जर देश यानी कि हमारा जो बेसिक प्लेस था मालवा क्षेत्र था, मालवा क्षेत्र, धार नगरी जो है, धार नगरी मध्य प्रदेश। बहुत सी बुक्स में हमारा धार नगरी मध्य प्रदेश में देखिए गलत दिया गया है, ठीक है, गुजरात दिया गया है बहुत सी जगह पे, आपको ध्यान रखना है। तो मालवा क्षेत्र धार नगरी मध्य प्रदेश से परमार वंश का एक राजा यहाँ पे बद्रीनाथ केदारनाथ की यात्रा पे आया, जिसका नाम था कनकपाल। घूमने आ गया वो भी उत्तराखंड। भाई पूर्व समय से ही बहुत ज़्यादा यहाँ पे तीर्थाटन का प्लेस रहा है, यानी कि आज भी पर्यटन हब है हमारा राज्य, ठीक है। वैसे ही पहले से ही बहुत ज़्यादा था, हरिद्वार आते थे और इसके साथ साथ हमारे इन धामों में केदारनाथ बद्रीनाथ में यहाँ पे राजा महाराजा आया करते थे। तो कनकपाल भैया भी हमारे पहुँच गए यहाँ पे। तो भानु प्रताप जी उस समय थे राजा, तो भानु प्रताप जी ने यहाँ पर कनकपाल से बोला कि आप यहीं पे बस जाओ, ठीक है। और साथ साथ ये भी बोला जाता है, बहुत से हमारे बोलते हैं इतिहासकार कि भानु प्रताप जी ने हमारा शादी कर दी अपनी पुत्री की, किसके साथ, कनकपाल के साथ, ठीक है। तो ज़्यादातर इतिहासकार यही बोलते हैं कि जो हमारे कनकपाल है, कनकपाल ने ही, इस वर्ष को आप याद रखेंगे आठ सौ अट्ठासी ईस्वी में, कनकपाल ने ही आठ सौ अट्ठासी ईस्वी में गढ़वाल में परमार या पंवार वंश की नींव डाली, ठीक है। किसने, कनकपाल ने। इसको आप नोट कर ले, पहला पॉइंट तो ये बन गया। तो कभी भी क्वेश्चन बनता है कि चांदपुर चांदपुर चमोली में पंवार वंश की नींव किसने डाली थी, किस शासक ने डाली थी, तो इसका नाम हो जाएगा हमारा कनकपाल, ठीक है। कब, आठ सौ अट्ठासी ईस्वी में। और इसके बाद देखिए दोस्तों बहुत से राजा आते हैं आगे को, अभी हम इतना लंबा डिस्कस करेंगे नहीं यहाँ पे, अगर पूरा डिस्कस करते हैं तो बहुत ज़्यादा लंबा यहाँ पे टॉपिक बन जाता है। कनकपाल के बाद जो नेक्स्ट राजा आता है दोस्तों, ये बहुत महत्वपूर्ण राजा है जिसका नाम था सोनपाल, ठीक है। तो सोनपाल ने राजधानी भिलंग घाटी में बनाई थी, सोनपाल ने राजधानी भिलंग घाटी में बनाई थी, ठीक है। इससे जुड़ा महत्वपूर्ण ये पॉइंट है, इसने खस राजाओं को भी पराजित किया। इसके बाद जो अगला राजा आता है पंवार वंश का, वो महत्वपूर्ण है लखनदेव या लक्षणदेव। तो लखनदेव या लक्षणदेव वो पहला राजा हुआ जिसने ताम्र मुद्रा जारी की। ताम्र मुद्रा जारी करने वाला पहला पंवार शासक कौन था? तो ताम्र मुद्रा जारी करने वाला पहला पंवार शासक कौन था हमारा? लखनदेव या लक्षणदेव, ठीक है। ध्यान रखेंगे, इसको याद रखना है। कनकपाल के द्वारा कब हुई संस्थापना? यहाँ पे छः सौ अठासी हो रही है, आठ सौ अठासी, इसको सही कर लेंगे। आठ सौ अठासी ईस्वी में हमारी पंवार वंश की नींव पड़ती है, ठीक है। अच्छे से इसको याद रखिएगा। इसके बाद हम जाते हैं सीधे, हमारा जो महत्वपूर्ण राजा आता है अगला राजा दोस्तों, वो है अनंतपाल। तो अनंतपाल ऐसा राजा होगा दोस्तों, अनंतपाल वो राजा होगा। ये परीक्षा वाले में नहीं दिए गए हैं फैक्ट, मैं आपको बता रहा हूँ, तभी एक परीक्षा वाले महाकुंभ ऐतिहासिक अध्ययन ये बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर हो जाता है। अनंतपाल उनतीसवां राजा था और यहाँ पर इसका पहला अभिलेख प्राप्त होता है, पहला पंवार शासक जिसका अभिलेख प्राप्त होता है, जिसको धारशील अभिलेख हम बोलते हैं, ठीक है, अनंतपाल का ही प्राप्त होता है ये। इसके बाद जो अगला राजा आता है वो और महत्वपूर्ण है जगतपाल, चौंतीसवें नंबर का राजा था, थर्टी फोर्थ।
और जगतपाल वो पहला राजा होगा जिसका ताम्रपत्र हमें प्राप्त होता है, ठीक है। पहला ताम्रपत्र किस पंवार शासक का प्राप्त होता है? तो वो जगतपाल है, जिसका ताम्रपत्र हमें मिलता है रघुनाथ मंदिर देवप्रयाग से, ठीक है। और इसी ताम्रपत्र में ये साफ साफ बोला गया, यहाँ पे पुष्टि होती है, जो जगतपाल का हमको ताम्रपत्र मिलता है 1455 ईस्वी का है ये ताम्रपत्र, और इसमें साफ साफ ये बोला जाता है कि कनकपाल ही हमारा पंवार वंश का संस्थापक था, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। और जगतपाल को इस ताम्रपत्र में रजवार भी बोला गया है। इसके बाद जीतपाल, आनंदपाल द्वितीय आदि शासक आते हैं। फिर आता है इस वंश का सबसे प्रतापी शासक, जहाँ से वास्तविक रूप में पंवार वंश की स्थापना हम बोल सकते हैं, जिसका नाम था अजयपाल। अजयपाल पंवार वंश का सैंतीसवां राजा था। अब अजयपाल से जुड़े हुए जितने भी महत्वपूर्ण पॉइंट है उनको नोट करते जाएंगे, ठीक है। अजयपाल वो पहला पंवार शासक हुआ दोस्तों जिसका, अजयपाल वो पहला पंवार शासक होगा जिसने गढ़वाल के बावन गढ़ों का एकीकरण किया, ठीक है, बावन गढ़ों का एकीकरण किया। ये बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, ठीक है, ये इसका महत्वपूर्ण पॉइंट है। देखिए इक्यावन गढ़ के राजाओं ने तो इसकी अधीनता स्वीकार कर ली थी, लेकिन बावनवा एक गढ़ था दोस्तों उप्पूगढ़। उप्पूगढ़ का राजा था कफ्फू चौहान, वो इसकी पराधीनता को स्वीकार नहीं करता। तो भयानक युद्ध होता है, उस युद्ध में हालांकि हरा नहीं पाता अजयपाल कफ्फू चौहान को, लेकिन फिर भी फाइनली जीत लेता है उस गढ़ को, ठीक है। इसलिए कफ्फू चौहान के पवाड़े आज भी गढ़वाल में प्रचलित हैं। बहुत वीर योद्धा था कफ्फू चौहान, उप्पूगढ़ का था वो। तो बावन गढ़ों का एकीकरण किया इसने, और अजयपाल को इसलिए बहुत से टाइटल मिलते हैं, अभी हम उनको भी देखेंगे। और अजयपाल से जुड़े अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट ये है दोस्तों कि इसने पहला शासक होगा जिसने राजधानी को चांदपुर गढ़ी से कहाँ पहुंचा दिया, देवलगढ़, ठीक है। चांदपुर गढ़ी से देवलगढ़ राजधानी स्थानांतरित की 1512 में, ये महत्वपूर्ण है। प्रारंभिक राजधानी कहाँ रही पवार शासकों की? चांदपुर गढ़ी में रही थी। इसके बाद हमारी अजयपाल ने राजधानी कहाँ स्थापित की? देवलगढ़ में 1512। इसके बाद दोस्तों पाँच वर्षों बाद क्या किया, अजयपाल ने राजधानी को देवलगढ़ से पहुंचा दिया 1517 में, कहाँ पे? श्रीनगर में, ठीक है। फिर उसके बाद श्रीनगर ही रही राजधानी, जब तक गोरखा नहीं आ जाएंगे तब तक राजधानी श्रीनगर ही रहती है। तो ये अजयपाल के बारे में महत्वपूर्ण पॉइंट हो गया। राजधानी को स्थानांतरित भी किया। अजयपाल का युद्ध होता है कीर्तिचंद से, मैं हमने चंद शासन में पढ़ा ना लास्ट वीडियो में, कीर्तिचंद एक युद्ध में हरा देता है इसको, फिर दूसरी बार अजयपाल विजयी हो जाता है इसमें, ठीक है। तो इसके बाद देखिए अब कुछ महत्वपूर्ण एडिशनल पॉइंट जो मैं बोलता हूँ अजयपाल को। अजयपाल ने देवलगढ़ में एक राजप्रसाद का निर्माण करवाया, यानी कि महल का निर्माण करवाया इसने। पंवार राजाओं की जो कुलदेवी थी वो राज राजेश्वरी थी वहाँ पे, ठीक है। वैसे नंदा देवी भी हमें मिलता है, राज राजेश्वरी हमें मेनली देखने को मिलता है। इसके साथ साथ जो अजयपाल था वो गोरखनाथ पंथ का अनुयायी था, गोरखनाथ पंथ को मानता था, ठीक है। और अजयपाल को भीम या कृष्ण किसने कहा है दोस्तों? गढ़वाल का कृष्ण या भीम अजयपाल को कहा जाता है, ठीक है। किसने कहा है? नहीं, गढ़वाल का भीम या कृष्ण अजयपाल को ही कहा जाता है, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। इसके साथ साथ देखिए एक महत्वपूर्ण पॉइंट और बनता है दोस्तों कि कौन से ग्रंथ में अजयपाल को आदिनाथ कहा गया है, तो आदिनाथ से भी इसको संबोधित किया गया अजयपाल को, और ये ग्रंथ है सांवरी ग्रंथ, तो सांवरी ग्रंथ में इसको आदिनाथ भी बोला गया है, ठीक है। अजयपाल की मृत्यु बोला जाता है कि 1519 के आसपास होती है, 1519 के आसपास। और अजयपाल का उत्तराधिकारी होता है कल्याण शाह, और ध्यान रखेंगे अजय पाल से जुड़े ये महत्वपूर्ण पॉइंट है दोस्तों, अजय पाल को गढ़वाल का अशोक भी कहा जाता है, ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। अजय पाल को गढ़वाल का अशोक भी कहा जाता है। अब क्यों कहा जाता है थोड़ा इसको जान लीजिए। जैसे कलिंग युद्ध के बाद भीषण रक्तपात देखकर अशोक का हृदय ग्लानि से भर गया था ना, उसने बोला कि अब मैं जिंदगी भर युद्ध नहीं करूंगा। ऐसे ही गढ़वाल के अंतिम गढ़ उप्पूगढ़ को जीतते समय अजय पाल ने भी जो भीषण रक्तपात देखा, जो वहाँ पे मार्मिक घटना घटी, इसके बाद अजय पाल ने बोला भैया अब मैं युद्ध नहीं करूंगा और मैं गोरखनाथ पंथ का अनुयायी बन जाऊंगा। इसलिए इसको गढ़वाल का अशोक भी कहा जाता है। ठीक है, ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, नोट कर लेंगे अजय पाल से संबंधित। अजय पाल कौन से क्रम का राजा था? सैंतीसवें क्रम का राजा था। ये पूछ लिया जाता है कभी कभी, क्रम लास्ट एग्जाम में पूछ लिया था एक यूके ट्रिपल एस ने कि सुदर्शन शाह कौन से क्रम का राजा था। और पंवार वंश में कुल कितने शासक हुए? सिक्सटी, ये भी याद रखेंगे। ठीक है, पंवार वंश में साठ शासक होते हैं। चलिए अब इसके बाद बढ़ते हैं जो अगला शासक है दोस्तों, सहजपाल महत्वपूर्ण होता है। तो परमार वंश का बयालीसवां शासक जो हमारा था वो सहजपाल था, ये अकबर के समकालीन था। और सहजपाल के बाद जो हमारा अगला राजा बनता है वो बलभद्र पाल बनता है, ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। बलभद्र पाल वो पहला पंवार शासक होगा जिसने अपने नाम के आगे शाह की उपाधि धारण की। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम में और बहुत महत्वपूर्ण भी है। किस पंवार शासक ने नाम के आगे शाह की शाह की पदवी लगाना शुरू किया था, या किस शासक ने सबसे पहले शाह की उपाधि धारण की थी? तो ये था बलभद्र पाल। इसके बाद बलभद्र पाल के बाद जितने भी पंवार शासक आएंगे लगभग उनके नाम के आगे शाह देखने को मिलेगा, जैसे कि मान शाह, महपति शाह, श्याम शाह, पृथ्वीपति शाह, ठीक है, प्रद्युमन शाह अंतिम राजा। तो ये हम शाह की उपाधि कहाँ से शुरू करते हैं? बलभद्र पाल से। और बलभद्र पाल के बाद देखिए दोस्तों, बलभद्र पाल के टाइम पे क्रिकेट की और कुछ महत्वपूर्ण बातें दोस्तों। बलभद्र पाल और रुद्रचंद के बीच में हमारे पंद्रह सौ इक्यासी में एक युद्ध होता है, ग्वालदम का युद्ध महत्वपूर्ण है। ग्वालदम का युद्ध किनके बीच में हुआ था? तो ये बलभद्र शाह और तत्कालीन चंद शासक रुद्रचंद के बीच में हुआ था, ठीक है। और बलभद्र शाह को जो हमारी शाह की उपाधि दी थी दोस्तों, ये बोला जाता है कि लोधी वंश के शासकों ने दी थी। अब लोधी वंश के शासकों ने दी थी ये तो बोला जाता है, ठीक है, लेकिन अगर हम देखते हैं ध्यान से यहाँ पर तो भारत में तो मुगल वंश चल रहा था, तो ये कैसे पॉसिबल है, ठीक है। तो कंट्रोवर्शियल है थोड़ा उत्तराखंड की हिस्ट्री, लेकिन आयोग यही मानता है शाह की उपाधि किसने दी, तो लोधियों ने दी, ऐसा बोला जाता है। तो इन पॉइंटों को आपने ज़्यादा यहाँ पे गौर नहीं करना, जो महत्वपूर्ण पॉइंट बनते हैं उनके साथ आगे बढ़ना है। मानसा, श्याम शाह, माफ़ कीजिएगा, इसके बाद बलभद्र शाह के बाद हमारा अगला राजा आता है मानसा। मानसा दोस्तों हमारा बहुत महत्वपूर्ण राजा हो जाता है। मानसा बलभद्र शाह का पुत्र था। और मानसा की बात करते हैं दोस्तों, मानसा के टाइम पीरियड पर ही हमारा एक यूरोपीय यात्री आता है विलियम फिंच, ये भी महत्वपूर्ण है। यूरोपियन यात्री आता है विलियम फिंच, ठीक है, किसके टाइम पीरियड पे? मानसा के टाइम पीरियड पे, ठीक है। और ध्यान रखेंगे मानसा के टाइम पीरियड पे ही लक्ष्मी चंद ने सात बार अटैक किया था गढ़वाल पे, जिसमें लक्ष्मी चंद हार जाता है, आठवीं बार थोड़ा बहुत जीत जाता है वो, जिसके बाद खतड़वा उत्सव मनाया जाता है कुमाऊं क्षेत्र में, मैंने आपको बताया था ना। मानसा का एक सेनापति भी था, बहुत ही बलिष्ठ सेनापति था, इसका नाम था नंदी, ये भी याद रखिए, नंदी किसका सेनापति था? ये मानसा का था। और मानसा के टाइम पीरियड पे ही दोस्तों एक महत्वपूर्ण काव्य रचना होती है, जिसका नाम है मानोदय काव्य। ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। मानसा के टाइम पीरियड पे मानोदय काव्य की रचना हुई थी। इसने मानपुर नामक शहर भी बसाया, मानसा ने मानपुर भी बसाया था, ये भी महत्वपूर्ण है। और मानोदय काव्य में भरत कवि भरत कवि की रचना है मानोदय काव्य। तो भरत कवि मानोदय काव्य में बोलते हैं कि मानसा जो राजा हुआ ये सूर्य के समान तेजस्वी राजा था और बलि के समान दानदाता राजा था ये, ऐसा बोला जाता है। और मानसा ने पहला अभियान भी किया था हमारा दापा प्रांत पे। दापा एक उत्तर तिब्बत क्षेत्र में एक प्रांत पड़ता था गढ़वाल के उत्तरी सीमा पे, वहाँ पर पहला अभियान और जीत हासिल की थी हमारी मानसा ने, ठीक है, ये आपने याद रखेंगे। इसके बाद जो हमारा मानसा के बाद अगला शासक आएगा दोस्तों, वो महत्वपूर्ण है हमारा श्याम शाह। तो श्याम शाह बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि श्याम शाह का उल्लेख हमको जहांगीर नामा में भी मिलता है। तो जहांगीर देखिए, सबसे पहले मुगल शासक देखिए श्रीनगर श्याम शाह जो है ना, श्रीनगर में बसा हुआ श्याम शाह, इसकी पुष्टि होती है कि इसको मुगल शासक ने हाथी और घोड़े भेंट किए थे। ये क्वेश्चन बना है दो तीन बार एग्जाम में। किस पंवार शासक को मुगल शासकों के द्वारा हाथी और घोड़े उपहार स्वरूप दिए गए थे? तो हमारा ये किसको दिया था? श्याम शाह को, ठीक है। ये जहांगीर नामा में इसका पूरा उल्लेख मिलता है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और श्रीनगर में श्याम शाही बाग या बगीचा बनाया था हमारे किसने? श्याम शाह ने। और ध्यान रखेंगे श्याम शाह का जो है, श्याम शाह की भेंट किससे हुई थी? जहांगीर से हुई थी। किस मुगल शासक से हुई थी? तो जहांगीर से हमारी श्याम शाह की भेंट होती है, ये भी आपने ध्यान रखना है। और श्याम शाह के टाइम पीरियड पे ही गढ़वाल क्षेत्र में पहला पादरी आएगा, ठीक है। पहला पादरी यानी कि ईसाइयों का जो धर्मगुरु होता है ना, उसको पादरी बोलते हैं। तो पहला पादरी ईसाइयों का श्याम शाह के टाइम पीरियड पे ही आता है, जो कि श्रीनगर होते तिब्बत जाता है 1624 में, जिसका नाम था दोस्तों, पहला जो पादरी था वो था एंटोनियो डी एंड्रेडो, ठीक है। ध्यान रखेंगे श्रीनगर पहुंचने वाला पहला पादरी कौन था? एंटोनियो डी एंड्रेडो, ठीक है, ये याद रखना है। ये श्याम शाह से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं। और श्याम शाह का जो हमारे राजकवि थे ना, राजकवि या दरबारी कवि थे, वो शंकर गुरु थे, ये भी याद रखना है, क्योंकि श्याम शाह के टाइम पीरियड पे ही हमारा एक वास्तु शिरोमणि नामक ग्रंथ की रचना भी होती है, ठीक है। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, आपको याद रखना है। इसके टाइम पीरियड में सती प्रथा भी हुई थी, ऐसा बोलते हैं राइटर। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट शासक आएगा, प्रतापी शासक आएगा महिपति शाह। तो महिपति शाह जो है इसको गर्वभंजक भी कहा जाता है, ठीक है, गर्वभंजक। गर्वभंजक महिपति शाह को भी बोला जाता है, गर्वभंजक महा माधो सिंह भंडारी को भी कहा जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखना है आपने। सर्वाधिक उम्र में गढ़वाल का राजा बनने वाला व्यक्ति था महिपति शाह, ये भी याद रखना है आपने। मुगल शासकों ने इसको, या मुगल जो रचना है उसमें इसको अक्कड़ राजा बोला गया। अक्कड़, अक्कड़ राजा किसको बोला कि किस पंवार शासक को अक्कड़ राजा बोला गया? तो अक्कड़ राजा महिपति शाह को बोला गया, क्योंकि मुगल दरबार से बुलावा आता था दिल्ली के लिए और ये जाता नहीं था कभी, और ये ना दिल्ली वालों की अधीनता स्वीकार करता था। बहुत ही प्रतापी राजा था, मतलब अपने आप में जीने वाला, अपने आप में अपने आत्मविश्वास से लबरेज राजा था, कभी भी अधीनता स्वीकार नहीं की और उनका इन्विटेशन रिजेक्ट कर दिया हर बार इसने मुगल शासकों का, दिल्ली दरबार का, इसलिए इसको अक्खड़ राजा बोला जाता है, ठीक है। ध्यान रखेंगे, ये महत्वपूर्ण है। तिब्बत पर तीन चार बार आक्रमण करता है महिपति शाह हमारा, और इसका उल्लेख हमारा एंड्रॉयड ने भी किया है दोस्तों, ये महत्वपूर्ण है।
और महपति शाह वो राजा होगा दोस्तों जिसने भूलवश कुछ नागा साधुओं की हत्या भी कर दी थी और इससे बचने के लिए उसने फिर हमारा कुमाऊं युद्ध में अपना बलिदान दे दिया था, ठीक है। ये महत्वपूर्ण है। तो ये महपति शाह से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है दोस्तों, ये आपने याद रखना है। महपति शाह के टाइम पीरियड पे ही एक प्रथा भी शुरू हुई थी, रोटी सूची प्रथा, ठीक है। रोटी सूची प्रथा किसके टाइम पीरियड पे शुरू हुई थी, अगर कभी क्वेश्चन बनेगा तो रोटी सूची प्रथा हमारी महपति शाह के टाइम पीरियड पे ही हुई थी। कि क्या थी ये रोटी सूची प्रथा? तो देखिए गढ़वाल क्षेत्र में ऐसा होता था ना, जो रोटी और चावल वगैरह खाना जो भी बनाता था उच्च कुलीन ब्राह्मण बनाते थे, गंगाड़ी ब्राह्मण। तो तिब्बत अभियान में जब गंगाड़ी ब्राह्मण गए दोस्तों, तो गंगाड़ी ब्राह्मण एकमात्र धोती पहनकर, जनेऊ पहनकर, मतलब ऊपर का शरीर जो होता था नग्न होता था उनका। तो तिब्बत का जो क्षेत्र था बहुत हाइटी एरिया में था, वहाँ बर्फ़ पड़ती थी। तो हमारे जो गंगाड़ी ब्राह्मण सरोला ब्राह्मण थे, वो सरोला ब्राह्मण क्या होने, ठंड के कारण वहाँ पर हाइपरथर्मिया होके वो गुजर गई, मतलब बहुत से लोगों की मृत्यु हो गई वहाँ पे ब्राह्मणों की। तो अब इसने बोला यार रोटी में तो टाइम लगता है, चावल चलो पंडित पका लेगा। तो आज से एक प्रथा शुरू करते हैं कि रसोई में जो रोटी वगैरह है, पूरी वगैरह है, आज से कोई भी बना सकता है, क्षत्रिय भी बना सकता है, वैश्य भी बना सकता है और पंडित भी बना सकता है बिना धोती पहने। लेकिन भात दाल जो बनेगा भैया, भात और दाल हमारा केवल पंडित बनाएगा धोती पहन के, और रोटी का बवाल ख़त्म कर दिया पंडित का। तो इसी प्रथा को बोला गया रोटी सूची, यानी कि रोटी जो है सूची है, मतलब इसको कर सकता है कोई भी, यानी कि पवित्र है ये चीज़ करना, कोई गलत बात नहीं है, ठीक है। तो पंडितों को सुकून मिला, जल्दी से पंडित खाना बना देते थे उस युद्ध में, क्योंकि राजाओं के जब अभियान होते थे ना, बड़े बड़े अभियान, उस समय में राजा अपने साथ पंडितों को भी ले जाते थे, राजवैद्यों को भी, जैसे आज सेना के साथ सब जाता है वैसे उसमें सब जाता था, राजवैद्य भी जाते थे, हमारे खाना बनाने के लिए पंडित भी जाते थे, कुशल मंगल वाले पंडित भी जाते थे, पाठ मंत्र वाले, जासूस भी जाते थे, ठीक है, बहुत मतलब हाथी घोड़े सब जाते थे। तो ये चीज़ें थी। तो ये थी रोटी सूची प्रथा, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। इसके बाद जो हमारा अगला शासक आएगा दोस्तों महपति शाह के बाद, वो महत्वपूर्ण हो जाता है, जहाँ से बहुत क्वेश्चन बनते हैं हमेशा हम देखते हैं। उसका नाम है पृथ्वीपति शाह। तो पृथ्वीपति शाह दोस्तों ये बच्चा ही था जब गद्दी पर बैठा, और इसकी संरक्षिका हमारी बनती है दोस्तों माँ कर्णावती, ठीक है। पृथ्वीपति शाह की जो संरक्षिका थी वो कौन थी? कर्णावती। तो 1635 में क्या होता है, मुगल सेनापति नवाजत खां दून घाटी पर हमला कर देता है, लेकिन कर्णावती इस युद्ध को जीत जाती है अपनी सूझबूझ से, अपनी प्लानिंग से, और इसके बाद कुछ सैनिकों को पकड़ देती है, और पकड़ने के बाद मतलब जो ये हमला होता है ये लोग अपनी पराजय स्वीकार कर लेते हैं। ऐसा नहीं होता कि वो सैनिकों की नाक काट देती है, बिल्कुल इतिहास में हम बोलते हैं नककटी रानी या ऐसा कुछ, तो नाक नककटी नहीं हो, नाक काटी रानी, यानी कि उसने दूसरे जो पक्ष थी उसको हराकर, एक महिला ने दूसरे पक्ष को हरा दिया, एक शक्तिशाली सेना को हरा दिया, तो दूसरे की नाक कट गई। नाक कट गई मतलब मुहावरे का, या अगर मैं बोलूँ अर्थ क्या होगा तो उसका अर्थ ये होता है ना, नाक कट जाना मतलब बदनामी हो जाना, तो ये है इसका अर्थ, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं था कि सैनिकों को पकड़ा और उनका हेक्सा ब्लेड से या चाकू से नाक काटा हो, ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है।
तो इसीलिए नागकाटी रानी के नाम से फेमस हो गई। और इसके बाद दोस्तों हमारा पृथ्वीपति शाह गद्दी पर बैठता है जब सात साल का होता है मात्र, और संरक्षिका बनती है दोस्तों कर्णावती। कर्णावती ने दोस्तों राजगढ़ी को दूसरी राजधानी बनाई थी, ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। राजगढ़ी नामक प्लेस को दूसरी राजधानी किसने बनाया पंवार शासक का, तो ये हमारी कर्णावती ने बनाया था, ठीक है। और दिलीप शाह को वहाँ पे बैठा देती है। देहरादून में पृथ्वीपुर नामक शहर की स्थापना किसने की, तो देहरादून में पृथ्वीपुर नामक शहर की स्थापना भी कौन करती है हमारी पृथ्वी शाह, या हम बोल सकते हैं कर्णावती, ठीक है। और 1636 में भी हमारा ये 1635 भी दिया है, बहुत जगह 1636 भी है, इस चीज़ का ध्यान रखें। डेटा बहुत ज़्यादा ईयर का बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन रहता है उत्तराखंड की हिस्ट्री बुक्स में, ठीक है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि आपको कंफर्म डिटेल के लिए देखिए हमारा बहुत कंबाइंड और बहुत ही महत्वपूर्ण कोर्स है उत्तराखंड जीके वाला एप्लीकेशन स्टोर पे, उसको देखिए आप, क्योंकि वो बहुत मेहनत से तैयार किया गया कोर्स है और उसमें एक एक फैक्ट बहुत ज़्यादा बुक्स से बहुत बार उसको देख कर उसको चेक कर कर वहाँ पर प्रेजेंट किया गया है। इसके बाद देखिए सोलह सौ छप्पन में भी मुगल सेना यहाँ पे अटैक करती है दोस्तों कासिम खां के नेतृत्व में दोबारा से। और सोलह सौ अट्ठावन का वर्ष थोड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि सोलह सौ अट्ठावन में क्या होता है दोस्तों, देखिए पृथ्वीपति शाह हमारा जो होता है ये सुलेमान सिको को शरण देता है। मैंने आपको क्या बोला था लास्ट टॉपिक चंदवंश से पढ़ा ना हमने, सुलेमान सिको पहले चंद राजा के दरबार में जाता है वहाँ, लेकिन चंद राजा उसको बोल देता है कि मैं तो राजा हूँ ही नहीं, मैं तो मांडलिक राजा हूँ, असली राजा तो गढ़वाल में बैठा है। क्यों बोलता है ऐसा? क्योंकि मुगलों को अगर पता चल गया तो मेरे पे अटैक हो जाएगा, तो इसलिए सुलेमान सिको गढ़वाल चले जाता है। और सुलेमान सिको को जैसे ही पृथ्वीपति साहब अपने दरबार में शरण देता है तो इससे गुस्सा हो जाता है तत्कालीन मुगल शासक औरंगजेब, ठीक है। और औरंगजेब नाराज़ होता है, लेकिन धोखे से क्या होता है कि जो पृथ्वीपति साहब ही डरता नहीं, वो बोलता है कि शरणागत को रक्षा करना, जो शरणागत है उसकी रक्षा करना एक राजा का धर्म है, इसलिए मैं इसको आपके हवाले तो नहीं करूँगा, भले युद्ध करना पड़े मेरे को। युद्ध की स्थिति बनी रही होती है, उसी बीच कोई धोखा करके दिलीप शाह वगैरह धोखा कर देते हैं और ये सुलेमान सिको को सौंप देते हैं मुगल सेना को, या मुगल जो भी वहाँ से लोग आए रहते हैं इसको पकड़ने के लिए, उनको सौंप दिया जाता है इसको, ठीक है। और इसके बाद बहुत ज़्यादा दुखी भी हो जाता है पृथ्वीपति शाह। तो ये बहुत बड़ी कहानी है दोस्तों। और सुलेमान सिको को अभागा शहजादा भी कहा जाता है, ठीक है, अभागा शहजादा क्योंकि दर बदर भटकता रहता है, इसलिए इसको अभागा शहजादा भी कहा जाता है, ठीक है। ये आप महत्वपूर्ण है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। हाँ, मेदिनी शाह, माफ कीजिएगा, पृथ्वीपति शाह जो है मेदिनी शाह यहाँ पे हेल्प करता है इस सुलेमान सिको को पकड़वाने में, मतलब मुगलों को सुलेमान सिको को सौंपने में पूरा हाथ मेदिनी शाह का होता है, इसलिए मेदिनी शाह को देश निकाला कर देता है पृथ्वीपति शाह, ऐसा बोला जाता है। और ध्यान रखेंगे दोस्तों, इसके बाद कुछ अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट जो है दोस्तों, पृथ्वीपति शाह की मृत्यु हो जाती है फिर सोलह सौ सड़सठ के आसपास, सिक्सटीन सिक्सटी सेवन में, ठीक है। फिर इसके बाद हमारा एक महत्वपूर्ण राजा आ जाएगा फतेहपति शाह, ये भी बहुत प्रतापी राजा हुआ, तो फतेहपति शाह को अब डिस्कस करेंगे हम, ठीक है। तो फतेहपति शाह की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, ये बहुत ही प्रतापी और कला प्रेमी शासक था। गढ़वाल का शिवाजी फतेहपति शाह को कहा जाता है।
महत्वपूर्ण पॉइंट नोट करेंगे, गढ़वाल का शिवाजी किसे कहा जाता है? तो फतेहपति शाह को कहा जाता है। और गुरु गोविंद सिंह की भांति ही इनका एक चित्र भी मिलता है दोस्तों। गुरु गोविंद सिंह और फतेहपति शाह के बीच एक युद्ध हुआ था, भंगाड़ी का युद्ध, ठीक है, भंगाड़ी या भंगाड़ी का युद्ध इसको हम बोलते हैं। ये हमारा सोलह सौ अठासी के आसपास होता है। हालांकि युद्ध होता नहीं है, औपचारिक रूप से युद्ध होता नहीं है, पहले ही सुलह हो जाती है। एक्चुअली गुरु गोविंद सिंह डेरा डाले होते हैं पांवटा क्षेत्र में और वहाँ पे अपने सिपाहियों को ट्रेन कर रहे होते हैं। तो कोई आदमी ये बोल देता है फतेहपति शाह को कि गुरु गोविंद सिंह गढ़ राज्य में हमला करने की योजना बना रहे हैं। तो ऐसी कुछ कंट्रोवर्सी हो जाती है और फतेहपति शाह सच मान लेता है और हमले के लिए चले जाते हैं। बाद में वहाँ पे दोनों के बीच विचारों का आदान प्रदान होता है और फिर समझ जाते हैं कि वो ऐसा कुछ नहीं है और फाइनली युद्ध नहीं होता फिर, ठीक है। लेकिन ये क्वेश्चन बना था किसी एग्जाम में कि भंगाड़ी का युद्ध किन दोनों के बीच में हुआ था, तो गुरु गोविंद सिंह और फतेहपति शाह के बीच में हुआ था, ठीक है। तो ये भी था। और कुछ लोग बोलते हैं कि युद्ध का तत्कालीन कारण ये था, हिमाचल प्रदेश का जो सिरमौर राजा था अरे मेदिनी प्रकाश, तो मेदिनी प्रकाश ने मेदिनी प्रकाश से गुरु गोविंद सिंह की मित्रता थी, ठीक है। अब फतेहपति शाह और गढ़वाल के लोगों का हमेशा सिरमौर से युद्ध होते रहता था। तो गढ़वाल के राजा फतेहपति शाह को लगा भैया मेदिनी प्रकाश से तो हमारी दोस्ती है गुरु गोविंद सिंह की और यहाँ पे युद्ध की तैयारी करे, हो सकता है कहीं उसका सहयोग न करे और हम पे अटैक न करते। तो ये भी रीज़न था यहाँ पे, ठीक है। तो बहुत से रीज़न हमको देते हैं इतिहासकार। इसके बाद अगर हम अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट्स की हम बात करते हैं दोस्तों, जो हमारा फतेहपति शाह था वो नाथ पंथ का अनुयायी था, ध्यान रखेंगे। अपने आक्रमण से इसने सिरमौर राज्य को जीता था हिमाचल प्रदेश का, और जौनसार को भी जीता था। सहारनपुर पर आक्रमण करके इसने फतेह शाह ने फतेहपुर नगर बसाया। तो फतेहपुर नगर की स्थापना भी किसने की थी? हमारा फतेह शाह ने, ठीक है। और इसने अकबर, जो हमारे नौ रत्न थे ना अकबर के दरबार में, आपने पढ़ा है अकबर के दरबार में नौ रत्न थे, वैसे ही नौ रत्न हमारे फतेहपति शाह के दरबार में भी थे। अब ये कौन थे इतना जानना आवश्यक नहीं है, इतना महत्वपूर्ण क्वेश्चन नहीं बनता है, इतना डेप्थ में क्वेश्चन नहीं बनता है। केवल क्वेश्चन ये बनेगा कि किस पंवार शासक के दरबार में मुगल शासन के भांति ही नवरत्न थे, तो फतेहपति शाह को याद होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद अन्य फतेहपति शाह से जुड़े महत्वपूर्ण पॉइंट करते हैं दोस्तों। तो गढ़वाल का अकबर भी फतेहपति शाह को कहा जाता है, ठीक है। गढ़वाल का अकबर, शिवाजी अभी मैंने बोला गढ़वाल का, और गढ़वाल का अकबर भी फतेहपति शाह को कहा जाता है। और इसके अलावा दोस्तों हमारा जो है दोस्तों अगला इनसे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण फैक्ट है उसमें आ जाता है इनसे जुड़ी हुई साहित्यिक रचनाएं। तो साहित्यिक रचनाएं इनके टाइम पे बहुत सी हुई, जिसमें पहला नाम मैं लूँगा फतेह शाह, फतेह शाह कर्ण ग्रंथ, ठीक है। तो फतेह शाह कर्ण ग्रंथ, और इस ग्रंथ को लिखने वाला व्यक्ति था जटाधर, ठीक है। कौन था? जटाधर। और इसके साथ साथ एक रतन कवि ने भी हस्तलिखित ग्रंथ लिखा इनके टाइम पे, फतेह शाह, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा।
फतेह शाह के टाइम पीरियड पे गुरु राम राय का आगमन हुआ था, ये भी महत्वपूर्ण है। गुरु राम राय आए थे, देहरादून पधारे थे। यहाँ पे देखिए आया पॉइंट, इन्हीं के आमंत्रण पर सिख गुरु राम राय ने देहरादून में गुरुद्वारे का निर्माण कराया था। तो फतेह शाह के टाइम पीरियड पे ही हमारे सिख गुरु राम राय, गुरु राम राय देहरादून पधारे थे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। और फतेहपति शाह ने गुरुद्वारा बनाने के लिए तीन गांव इनको दान में दिए थे, खुड़बुड़ा, राजपुर और चामसारी, ये भी महत्वपूर्ण है। और फिर प्रदीप शाह भी देता है तीन चार गाँव बाद में गुरुद्वारे को। इसके बाद देखिए फतेहपति शाह को मोलाराम ने एक उपाधि दी थी, ये भी महत्वपूर्ण है। मोलाराम आपको पता है गढ़वाल का महान चित्रकार था मोलाराम, बहुत से राजाओं का टाइम पीरियड देखा मोलाराम ने। मोलाराम ने फतेहपति शाह को प्रीतम शाह भी कहा था, ये महत्वपूर्ण है। फतेहपति शाह को प्रीतम शाह किसने कहा था? तो ये हमारा मोलाराम ने कहा था, ठीक है। इसके बाद जो अगले शासक आते हैं दोस्तों वो हमारे प्रदीप शाह हैं। तो प्रदीप शाह भी हमारे बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण राजा हैं दोस्तों। और प्रदीप शाह के और चंद्रसेना के बीच में एक युद्ध भी होता है दोस्तों, गणाई का युद्ध, ये महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे। गणाई का युद्ध किसके बीच में हुआ था? तो गणाई का युद्ध हमारा पंवार और चंद शासकों के बीच में हुआ था, याद रखना है आपको। और इसके अलावा दोस्तों हमारा प्रदीप शाह के टाइम पीरियड पे हमारा रोहल रोहिला अटैक वगैरह भी होता है दोस्तों, बहुत सी यहाँ पे अप डाउन्स आते हैं गढ़वाल राज्य में। और इसके बाद जो अन्य शासक हैं महत्वपूर्ण, ये हमारे प्रदीप शाह के बाद ललित शाह आएंगे, ठीक है। पर एक महत्वपूर्ण पॉइंट ये बनता है दोस्तों, देखिए प्रदीप शाह जब राजा बनते हैं ना तो उसके टाइम पीरियड पे गढ़वाल और कुमाऊं के संबंध बहुत मधुर हो जाते हैं, यानी कि दोनों के बीच में बहुत कम युद्ध होता है। फिर बहुत अच्छी ट्रीटी होती है गणाई का युद्ध जब होता है ना हमारा, उसके बाद तो बहुत कम युद्ध होता है। इसलिए प्रदीप शाह का जो कार्यकाल होता है वो चंद और पंवार वंश की मित्रता के लिए जाना जाता है। कभी क्वेश्चन बन सकता है, पंवार वंश के किस शासक का शासनकाल चंद व पंवार वंश की मित्रता के लिए जाना जाता है? तो आपका आंसर होगा प्रदीप शाह। ओके, इसके बाद अगला शासक आएगा हमारा ललित शाह, महत्वपूर्ण नाम है भी ललित शाह। तो ललित शाह को हर्षदेव जोशी बुलाता है चंद वंश में अटैक करने के लिए, और ललित शाह वहाँ पे अटैक कर देते हैं, चंद वंश को जीत भी चंद लेते हैं। उसमें कुमाऊं का शासक दीपचंद होता है, ठीक है। तो मोहन चंद से युद्ध करते हैं, कुमाऊं का शासक दीपचंद था हालांकि, लेकिन फिर मोहन चंद आ जाता है जब तक अटैक होता है, तो मोहन चंद और इनके बीच में युद्ध होता है दोस्तों, ठीक है। और मोहन चंद भाग जाता है। और यहीं पर क्या होता है, पहली बार प्रद्युमन शाह जो राजा है वो प्रद्युमन चंद के नाम से कुमाऊं पर भी राज करता है। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, ठीक है। यहाँ पे आपको देखिए बोला गया है साफ साफ, ललित शाह ने कुमाऊं पर विजय प्राप्त की और अपने द्वितीय पुत्र प्रद्युमन शाह को कुमाऊं की गद्दी पर बैठाया और कुमाऊं से लौटते समय मलेरिया से इनकी मृत्यु हो जाती है। तो ललित शाह के चार पुत्र होते हैं, जयकृत शाह, प्रद्युमन शाह, पराक्रम शाह और प्रीतम शाह। तो जयकृत शाह को गढ़वाल बैठा देता है और प्रद्युमन शाह को प्रद्युमन चंद के नाम से कुमाऊं में बैठा देता है दोस्तों, ठीक है। ललित शाह और सिखों के बीच में सिरमौर का युद्ध भी होता है 1779 में, ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, सिरमौर का युद्ध ललित शाह और सिखों के बीच में। इसके अलावा अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट है देखिए ललित शाह से जुड़े हुए दोस्तों, ये है दोस्तों बग्वाली पोखर का युद्ध, बहुत महत्वपूर्ण है। बग्वाली पोखर का युद्ध कब हुआ था? तो बग्वाली पोखर का युद्ध हुआ था 1779 में दोस्तों, जिसमें चंद वंश और पंवार वंश की सेनाओं के बीच में युद्ध होता है, यानी कि हमारा ललित शाह और मोहन चंद के बीच में, ठीक है। ये महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे।
और ये भी एक महत्वपूर्ण है दोस्तों, जयकृत शाह जब आएगा ना, जयकृत शाह, देखिए ललित शाह के बाद जयकृत शाह गढ़वाल पर बैठते हैं और जयकृत शाह अपने छोटे भाई प्रद्युमन शाह से शत्रुता रखते हैं, यानी कि प्रद्युमन चंद कुमाऊं में बैठ तो गया है लेकिन भाई तो जयकृत शाह का ही है ना वो। एक तरफ गढ़वाल में जयकृत शाह बैठे हुए हैं, दूसरी तरफ उनके भाई कुमाऊं में चंद वंश के नाम से बैठे हुए हैं, लेकिन फिर भी दोनों के बीच में शत्रुता उपज जाती है, क्योंकि जयकृत शाह एक दिन इनको फरमान भेजते हैं कि भैया तू है तो मेरा गुलामी, टैक्स क्यों नहीं भेजता गढ़वाल राज्य में। इससे प्रद्युमन शाह थोड़ा खिन्न हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी कहानी है दोस्तों, पूरे कोर्स में हम इस कहानी को पढ़ते हैं। तो ये पूरी यहाँ पे दी गई पॉइंट देखिए। और फाइनली क्या होता है, जयकृत शाह के टाइम पीरियड पे बहुत ज़्यादा क्लेश होने लगता है राज दरबार में, जिससे जयकृत शाह क्या होते हैं, राजगद्दी को छोड़ के रघुनाथ मंदिर देवप्रयाग में चले जाते हैं, खाना पीना छोड़ देते हैं और वहीं पर उनकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी कई बार बनता है कि किस राजा ने दे रघुनाथ मंदिर देवप्रयाग में अपने प्राण त्यागे थे, तो ये था जयकीर्ति शाह। तो जयकीर्ति शाह जैसे मर जाते तो प्रद्युमन शाह हमारा क्या होता है, गद्दी को यहाँ हर्षदेव जोशी को सौंप साँप के बोलते भैया मैं चला गढ़वाल, अब मैं नहीं कर रहा प्रद्युमन चंद के नाम से कुमाऊं पे शासन, मैं अपने राज्य में ही जा रहा हूँ गढ़वाल में। तो गढ़वाल में आ जाता है सत्रह सौ छियासी में हमारे प्रद्युमन शाह, जो कि अंतिम शासक होंगे, ठीक है। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, आपको याद रखना है। लेकिन जो छोटा भाई था ना इनका पराक्रम शाह भी हमने डिस्कस किया, ये थोड़ा ज़्यादा यहाँ पे क्या करता है, आंतरिक क्लेश कर देता है और बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्या होने लगती है, अप डाउन होने लगते हैं, उतार चढ़ाव होने लगते हैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा षड्यंत्र होने लगते हैं राज दरबारियों में। तो इसका पूरा जो है दुष्परिणाम देखने को मिलता है पंवार शासक को, जिससे राजकोष भी खाली हो जाता है, ठीक है। तो सत्रह सौ इक्यानवे में इसी स्थिति का पता गोरखों को भी चल जाता है, क्योंकि आपको पता है सत्रह सौ नब्बे में गोरखाओं ने कहाँ पे अटैक कर लिया था, कुमाऊं में अटैक कर लिया था और कुमाऊं को अपने अधीन कर लिया था। अब कुमाऊं में गोरखे बैठे रहते उनको ये भी पता चल जाता है कि गढ़वाल में भी कुछ नहीं रहा, अब कोष वोष खत्म है, भाइयों में आपस में क्लेश चल रहा है। तो सत्रह सौ इक्यानवे में क्या होता है, गढ़वाल पे गोरखा अटैक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपके दो महत्वपूर्ण पॉइंट बनते हैं। गोरखाओं ने उत्तराखंड की धरती पर सबसे पहले अधिकार कब किया, तो सत्रह सौ नब्बे कुमाऊं क्षेत्र को जीता। वहीं क्वेश्चन बनता है कि गोरखाओं ने सर्वप्रथम गढ़वाल पर अटैक कब किया, तो सत्रह सौ इक्यानवे में। लेकिन क्या होता है कि गोरखाओं से यहाँ पे प्रद्युमन शाह दोस्तों क्या करता है, एक संधि करता है, लंगूरगढ़ की संधि। लंगूरगढ़ की संधि में ये बोलता है प्रद्युमन शाह कि भाई गढ़वाल की तरफ आने की आवश्यकता नहीं है, कुमाऊं में ही बैठे रहो गोरखाओं, मैं आपको टैक्स दूंगा, तुम मजे करो। तो यहाँ पर थोड़ी ये बात हो जाती है। लेकिन इसके बाद दोस्तों क्या होता है कि सत्रह सौ पचानवे का जो टाइम होता है ना, सत्रह सौ पचानवे में गढ़वाल में भीषण अकाल पड़ता है। ये महत्वपूर्ण वर्ष है जिसको इक्यावनी बावनी कहा जाता है, क्योंकि संवत इक्यावन बावन चल रहा था ना उस समय, ठीक है, इक्यावनी बावनी कहा जाता है इसको। तो यहाँ पर गढ़वाल में भीषण अकाल पड़ जाता है दोस्तों, ठीक है। तो इस अकाल के कारण गढ़ राज्य बहुत कमज़ोर हो जाता है। और इसके बाद क्या होता है दोस्तों, फिर भी अभी गोरखा अटैक तो नहीं करते हैं।
और लेकिन जैसे ही गढ़वाल में 1803 में एक भयंकर भूकंप आता है तो इसके बाद तो गढ़ राज्य की जो स्थिति है बहुत ही ज़्यादा दयनीय हो जाती है। कुछ नहीं बचता, पूरे राजकोष खत्म, पूरी बिल्डिंगें टूट गई हैं, बहुत से लोग मारे गए हैं। मोलाराम ने श्रीनगर दुर्दशा में इसका पूरा वर्णन किया कि गढ़वाल का क्या हाल हो गया था उसमें। अब पूरा राज्य देखो, इकोनॉमी टूट गई राज्य की, डिफेंस टूट गया राज्य का, डेवलपमेंट खत्म हो गई। तो ऐसे में तो कोई भी राज्य हार जाएगा भाई। उसके बावजूद भी प्रद्युमन शाह बड़ी वीरता से लड़ते हैं गोरखाओं से। तो इसी मौके का लाभ उठा के गोरखा क्या करते हैं, गढ़वाल राज्य पर अटैक कर देते हैं। और फाइनली क्या होता है, 1804 में दोस्तों हमारा 1804, 14 मई 1804 देहरादून के खुड़बुड़ा में युद्ध होता है और प्रद्युमन शाह वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं और संपूर्ण गढ़वाल और कुमाऊं में गोरखा राज स्थापित हो जाता है। यानी कि यहाँ पे हमने देखा पंवार शासकों की यहाँ पे पूरी संक्षिप्त जो इतिहास है, हिस्ट्री है, वो हमने देख ली दोस्तों, ठीक है। और इसके बाद जो हमारे अन्य राजा होते हैं वो भाग जाते हैं दोस्तों यहाँ से, ठीक है। प्रीतम शाह को तो गोरखा बंदी कर लेते हैं और दूसरा भाग जाता है यहाँ पे। तो बहुत से महत्वपूर्ण पॉइंट है दोस्तों। इसके बाद देखिए गढ़ राज्य में, कुमाऊं राज्य में हमारा गोरखा राज हो जाता है। तो अब थोड़ा गोरखा राज्य से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट भी हम पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो ये हम देखेंगे, फिर अगला जो अगला जो टॉपिक आएगा उसमें हम ब्रिटिश शासन देख लेंगे। तो अब यहाँ पर क्या होता है, देखिए गोरखा शासक आ गए हमारे गढ़वाल में भी, तो थोड़ा गोरखा शासक भी हम देख लेते हैं, इनसे जुड़े महत्वपूर्ण पॉइंट भी। तो गोरखा शासन की उत्तराखंड की धरती में स्थापना होती है सत्रह सौ नब्बे में, और हवलबाग का युद्ध होता है, महेंद्र चंद को पराजित करते हैं। तो महेंद्र चंद अंतिम राजा होता चंद वंश का। गोरखा लोग दो ही प्रकार के ब्राह्मणों को मानते थे, पांडे और उपाध्याय, इनको इज्जत देते थे, ठीक है, पांडे और उपाध्याय। बाकी ये बोलते थे भैया ब्राह्मण जो है वो भी हमारे बेगार करेंगे, सिर में बोझा ढोएँगे, किसी के लिए कोई छूट नहीं है। ये महत्वपूर्ण पॉइंट हो गया। उत्तराखंड में जो गोरखा शासन रहा ना, देखिए कुमाऊं में कितने वर्ष रहा हमारा, 1814 में यहाँ पे ब्रिटिश शासक आएँगे जो हमको फिर आज़ाद करेंगे। तो लगभग 24-25 साल, यानी कि 25 मोटा मोटा मान लेते हैं, 25 साल कुमाऊं में गोरखाओं का वो रहा, अधिकार रहा। और गढ़वाल में अगर हम बात करते हैं तो 1804 से 1815, यानी कि लगभग ग्यारह, साढ़े दस से ग्यारह साल हमारा गढ़वाल में गोरखाओं का अधिकार रहता है। यानी कि उत्तराखंड की धरती में टोटल 25 साल गोरखाओं ने अधिकार किया था। ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है, आपने याद रखना है, ठीक है। और इसके अलावा देखिए गोरखा जो प्रशासन था, गोरखा में बहुत ज़्यादा टैक्स लगाए थे गोरखाओं ने, ठीक है। तो गोरखाओं के द्वारा लगाए गए कुछ टैक्स थे, पुंगाड़ी नामक टैक्स इन्होंने लगाए। पुंगाड़ी एक भूमि कर था दोस्तों, ये याद रखना आपने। टीका भेंट भी ये लेते थे शादी विवाह के समय। इसके अलावा दोस्तों अन्य महत्वपूर्ण टैक्स के हम बात करें दोस्तों तो ये मरो नामक टैक्स भी लेते थे। किसी व्यक्ति का अगर कोई पुत्र पुत्री नहीं है तो उससे मरो नामक टैक्स लेते थे गोरखा लोग, ठीक है। गोरखाओं ने देखिए ब्राह्मणों पर एक टैक्स लगाया था, कुसही नामक टैक्स, ये भी महत्वपूर्ण है। ब्राह्मणों पर कुसही नामक टैक्स किसने लगाया था? और गोरखाओं ने ही जो हमारा चंद शासन के समय छत्तीस रकम और बत्तीस कलम हमने पढ़ा था ना, छत्तीस रकम और बत्तीस कलम का जो सिस्टम चला हुआ आ रहा था टैक्स का, उसको ख़त्म कर दिया इन्होंने, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट है।
और गोरखा शासन काल में देखिए दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण जो पॉइंट बनते हैं वो बनते हैं इनकी न्याय व्यवस्था। इनकी न्याय व्यवस्था बहुत ज़्यादा खराब थी दोस्तों, ठीक है। अलग अलग तरह के यहाँ पे दिव्य प्रचलित थे, गोला दीप, कड़ाई दीप, तराजू दीप, ये सभी हमने डिस्कस किए हुए पहले भी। और एक महत्वपूर्ण पॉइंट ये भी बनता है कि जब गोरखाओं ने 1790 में कुमाऊं पर अधिकार किया था, उस समय तत्कालीन नेपाल नरेश कौन था? तो उस समय तत्कालीन नेपाल नरेश था रण बहादुर शाह, ठीक है। कौन था? रण बहादुर शाह, ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो ये गोरखा शासन से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है। अब डिटेल में तो बहुत लंबा बन जाएगा ना टॉपिक, हम केवल परीक्षावाणी का रिवीजन कर रहे हैं दोस्तों। अगर डिटेल में हम पढ़ेंगे तो फिर बहुत ज़्यादा हो जाएगा लंबाई, ठीक है। आ, इसके बाद अगर आप जो अगला अगला टॉपिक आएगा हमारा परीक्षावाणी से संबंधित, उसमें हम देखेंगे जो हमारा ब्रिटिश शासन आएगा, फिर उसमें हम आंग्ल गोरखा युद्ध की भी चर्चा करेंगे और उसके साथ साथ हम अन्य महत्वपूर्ण तथ्य देखेंगे, यानी कि आधुनिक इतिहास खत्म करने की पूरी कोशिश रहेगी नेक्स्ट वीडियो में। और फिर हम उसके बाद एक अलग से टॉपिक बना लेंगे पृथक राज्य आंदोलन से वर्तमान तक, ठीक है। फिर हमारा ये चैप्टर खत्म हो जाना है। अब बाकी कुछ अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट अगर हम बात करें दोस्तों, उनके बारे में भी डिस्कस कर लें गोरखा शासन से संबंधित। तो गोरखा शासन, देखिए गोरखा शासन के समय जो हमारे खसकुरा भाषा का संबंध किससे है, तो खसकुरा खसकुरा भाषा का संबंध भी गोरखाओं से था, गोरखाली से, ठीक है। इसका आप महत्वपूर्ण पॉइंट है। गोरखों की जो राजभाषा थी वो गोरखाली थी, खसकुरा या गोरखाली एक ही बात है, ठीक है, इस चीज़ का भी ध्यान रखें। और इसके अलावा देखिए अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट दोस्तों, ये हमारे कुछ शासक थे, जैसे कि अमर सिंह थापा हो गए और रणजोर सिंह थापा हो गए, ये कुछ गढ़वाल के, माफ कीजिएगा, कुछ महत्वपूर्ण गोरखा शासक थे, गोरखाओं के सेना नायक थे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और सबसे ज़्यादा इसमें नाम देखने को मिलता है हमको गोरखा सेनापति अमर सिंह थापा। सबसे ज़्यादा जो प्रतापी और सबसे ज़्यादा ताकतवर शासक हम बोल सकते हो कौन था, तो अमर सिंह थापा था वो, याद रखेंगे इसका, ठीक है। और एक और महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ पे रह गया दोस्तों, जैसे कि गोरखाओं ने पहला भूमि बंदोबस्त कब कराया था, तो देखिए गोरखाओं ने ना आते ही कुमाऊं क्षेत्र में पहला भूमि बंदोबस्त कराया था सत्रह सौ इक्यानवे बयानवे में, ठीक है, seventeen ninety one ninety two में पहला भूमि बंदोबस्त। और इसको करवाने वाला जो सेनापति या जो उसमें तत्कालीन शासक था उसका नाम था जोगमल्ल। तो पहला गोरखा जिसने भूमि का बंदोबस्त किया था कुमाऊं की धरती में कौन था, तो जोगमल्ल आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गई गोरखा शासन से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट। इसके बाद आप सभी को पता है दोस्तों, कुमाऊं गढ़वाल की धरती में गोरखा शासन रहता है और गोरखाओं की मनमानी के चलते क्या होता है दोस्तों, हमारा जो तत्कालीन अंग्रेज गवर्नर जनरल है लॉर्ड हेस्टिंग्स, और यहाँ पे सुदर्शन शाह जो कि प्रद्युमन शाह के पुत्र थे, सुदर्शन शाह हमारे प्रार्थना पत्र लिखते हैं हमारे अंग्रेज जो उसमें ब्रिटिश अधिकारी थे उनको कि जो गढ़वाल राज्य है वो मेरे को वापस दे दिया जाए, वहाँ पे गोरखाओं ने ऐसे ऐसे अधिकार किया है। और दूसरा हमारा गोरखा जो थे उसमें बहुत मनमानी भी कर रहे थे। गोरखपुर का बुटवल प्रांत तो होता है उसमें जो कि अंग्रेजों के अधीन था, उस बुटवल प्रांत पर भी अधिकार कर लेते हैं गोरखा। तो बहुत सी ऐसी आपस में क्या हो जाते हैं, बहुत से कॉन्फ्लिक्ट हो जाते हैं इन दोनों के बीच में, गोरखाओं और ब्रिटिशर्स के बीच में। और फाइनली जो उसमें तत्कालीन गवर्नर जनरल था भारत का लॉर्ड हेस्टिंग्स, ये बहुत महत्वपूर्ण है। आंग्ल गोरखा युद्ध किस गवर्नर जनरल के टाइम पीरियड पे हुआ था, तो ये लॉर्ड हेस्टिंग्स के टाइम पीरियड पे हुआ था। तो ये बोलता है जाओ भैया अब तुम सेना तैयार करके जाओ और इन गोरखाओं को धूल चटाओ यहाँ पे, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, हम मानते नहीं है रूल वगैरह ये। तो फाइनली क्या होता है, आंगल गोरखा युद्ध होता है। तो आंगल गोरखा युद्ध के बाद उत्तराखंड की धरती क्या होती है, गोरखाओं से मुक्त हो जाती है। और फाइनली क्या होता है, उत्तराखंड में दो यहाँ पर प्रशासनिक या राजनीतिक इकाइयाँ देखने को मिलती है। एक तरफ कुमाऊं के पूरे संपूर्ण क्षेत्र को लेकर गढ़वाल के आधे भाग कर क्या हो जाता है दोस्तों, कुमाऊं कमिश्नरी स्थापित हो जाती है। और दूसरा हमारा उत्तर जो गढ़वाल था, उत्तरी गढ़वाल का जो क्षेत्र है दोस्तों, वो हमारा बन जाता है टिहरी रियासत। तो टिहरी रियासत में भी कुछ उत्तरवर्ती पंवार शासक होंगे जिनके बारे में हम थोड़ा डिस्कस करेंगे दोस्तों, ठीक है, क्योंकि ये पंवार वंश का ही वीडियो चल रहा है। पंवार वंश में टोटल हमारे सिक्सटी राजा होते हैं, ठीक है, जिसमें से छः राजा हमारे उत्तरवर्ती होंगे, बाकी राजा हमने डिस्कस कर लिए प्रद्युमन शाह तक। तो ये पूरी कहानी थी दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा कंट्रोवर्सी है कि, या बोल सकते हैं कि यहाँ पे धोखाधड़ी हो जाती है किसके साथ, सुदर्शन शाह के साथ। अंग्रेज़ों को ये पत्र तो भेजते हैं और बोलते हैं कि अगर हमारे उत्तराखंड भूभाग को आप खाली करवाओगे तो गढ़वाल क्षेत्र मुझे दे देना, कुमाऊं क्षेत्र में आप अपनी कमिश्नरी या रेगुलेशन प्रांत जो भी बनाना है आप बना लेना। लेकिन अंग्रेज़ बोलते हैं भैया हमने बहुत ज़्यादा युद्ध में व्यय कर लिया, हमारे बहुत से ऑफिसर मारे गए हैं, बहुत ज़्यादा खर्चा हमारा हुआ है, तो इसके इस युद्ध व्यय को तो आप चुका नहीं पा रहे हो, तो कैसे होगा, ठीक है। तो बहुत से विद्वान इसको अंग्रेजों का षड्यंत्र मानते हैं, क्योंकि गढ़वाल नरेश से केवल स्वतंत्रता कराने का ही इनके बीच में क्या हुआ था, करार हुआ था, कॉन्ट्रैक्ट जो साइन हुआ था केवल गढ़वाल को स्वतंत्र कराने का था, लेकिन ब्रिटिशर्स ने फ़ायदा उठा दिया, तो आधा गढ़वाल अपने कब्जे में ले लिया इन्होंने, ठीक है। लेकिन फिर क्या हुआ दोस्तों, अब स्थापना तो करनी पड़ेगी क्योंकि राज्य मिल गया है। तो सुदर्शन शाह ने दोस्तों 28 दिसंबर 1815 को अपनी राजधानी श्रीनगर से हटाकर टिहरी में स्थापित की। तो अब पहला जो उत्तरवर्ती पंवार शासक होगा या गढ़वाल में पंवार वंश का पचपनवां शासक, ये पूछा जा चुका है एग्जाम में पहले, पंवार वंश का पचपनवां शासक कौन था, तो ये सुदर्शन शाह था, ठीक है। तो उत्तरवर्ती पंवार शासन का पहला शासक कौन होगा, हमारा सुदर्शन शाह। तो सबसे पहला पॉइंट ये हमेशा क्वेश्चन बनता है कि टिहरी राजधानी किसने स्थापित की थी, और टिहरी राजधानी स्थापित करने वाले शासक सुदर्शन शाह। टिहरी को सुदर्शन शाह ने राजधानी कब बनाया था, तो 28 दिसंबर 1815 को बनाया था। ये बहुत महत्वपूर्ण तिथि है, इसको आपने याद रखना है, ठीक है। और 1823 में टिहरी में पहला भूमि बंदोबस्त करते हैं। बहुत ज़्यादा कलाविद थे ये दोस्तों, बहुत ज़्यादा कला प्रेमी थे और बहुत ज़्यादा टैलेंटेड राजा थे दोस्तों। चैतू और माणकू नामक जो चित्रकार थे इन्हीं के दरबार में थे। चैतू और माणकू नामक जो हमारे चित्रकार थे इनके दरबार में ही थे, ठीक है। और इसके साथ साथ दोस्तों ध्यान रखेंगे, सुदर्शन शाह ने हमारा दोस्तों पुराना दरबार नामक एक राजप्रसाद भी बनाया था। पुराना दरबार यानी कि नाम पुराना दरबार रखा और महल बनाएगा अपने लिए, ठीक है। राजकोष पूरा खाली हो गया था, बहुत से टैक्सेस भी इसने लगाए। ये तो आप सबको मिल जाएगा दोस्तों, हमारी एक ई बुक आती है टिहरी रियासत का इतिहास, हमारी एक ई बुक है, बहुत नॉमिनल प्राइस पे उसको आप लीजिएगा, उसमें आपको उत्तरवर्ती पंवार शासकों से जुड़े हुए एक एक पॉइंट मिल जाएंगे, कौन कौन से टैक्स लगाए, क्या क्या काम किया इन्होंने, ठीक है। यहाँ पे परीक्षावाणी हम पढ़ें तो थोड़ा महत्वपूर्ण पॉइंट बना बता रहे हैं आपको। सुदर्शन शाह से जुड़ा सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट यही है कि इसने टिहरी को राजधानी बनाया 28 दिसंबर 1815 को। इसके टाइम पीरियड पे 1823 में टिहरी में पहला भूबंदोबस्त होता है। पंवार वंश का पचपनवां शासक था। चैतु और माणकू इसी के दरबार में थे दोस्तों, ठीक है। और इसको ये स्वयं को सूरत कवि के नाम से रचनाएं भी करता था, ये भी महत्वपूर्ण है। सूरत कवि के नाम से कौन रचनाएं करता था, तो ये सुदर्शन शाह ही था, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे दिया गया दोस्तों कि जो हमारे नेक्स्ट जो गवर्नर हुए तो दूसरा शासक पढ़ते हैं भवानी शाह। तो भवानी शाह के बारे में हम पढ़ते हैं दोस्तों, तो भवानी शाह टाइम पीरियड भी याद रखेंगे उत्तरवर्ती पंवार शासकों का। सुदर्शन शाह का टाइम पीरियड रहा 1815 से अठारह सौ उनसठ तक। भवानी शाह बनते हैं अठारह सौ उनसठ में और अठारह सौ इकहत्तर तक राजा रहते हैं। तो भवानी शाह देखिए इन्होंने एक संस्कृत पाठशाला बनाई थी देवप्रयाग में, एक महत्वपूर्ण पॉइंट इनके बारे में हो गया। बाकी बहुत सिंपल राजा थे, ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए। टैक्सेज वगैरह इन्होंने लगाए थे। ई बुक आप जरूर लीजिएगा, उसमें आपको मिल जाएगा। इसके बाद अगला जो शासक आते हैं हमारे प्रताप शाह, ये थोड़ा महत्वपूर्ण है। अठारह सौ इकहत्तर से लेकर 1886 तक इन्होंने राज किया दोस्तों। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन इनमें से यही बनता है कि टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किस राजा ने की थी? तो टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत की थी प्रताप शाह ने। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट इनसे यही बनता है हमेशा, ठीक है। इन्होंने प्रताप नगर भी बसाया था, तो प्रताप नगर की स्थापना किसने की थी? तो ये प्रताप शाह ने ही की थी। इसके अलावा दोस्तों ध्यान रखेंगे, इनके नाम से एक प्रिंटिंग प्रेस भी खुली, प्रताप प्रिंटिंग प्रेस प्रेस, ठीक है। प्रताप शाह के तीन पुत्र थे, कीर्ति शाह, विचित्र शाह और सुरेंद्र शाह, ये भी ध्यान रखना है। और इन्होंने ज्यूला नामक एक पैमाइश भी शुरू की थी प्रताप शाह ने, ज्यूला पैमाइश, भूमि मापन के लिए इन्होंने ज्यूला पैमाइश भी शुरू की, महत्वपूर्ण पॉइंट है, याद रखेंगे, ठीक है। और टिहरी में सबसे पहले पुलिस विभाग की स्थापना भी किसने की? प्रताप शाह ने, ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। टिहरी में सबसे पहले टिहरी रियासत में पुलिस विभाग की स्थापना किसने की? तो प्रताप शाह ने की। इसके बाद जो राजा आएंगे तो बहुत महत्वपूर्ण राजा हैं दोस्तों। इन राजा का या इस राजा का, कीर्ति शाह का उदाहरण तत्कालीन ब्रिटिश हुकूमत ने भी पूरी दुनिया के सामने दिया था। तो कितना प्रतापी राजा होगा आप बोल सकते हैं। हालांकि उत्तरवर्ती जितने भी पंवार शासक आएंगे ना, ये सभी क्या होंगे? अंग्रेजों के भक्त होंगे, राजभक्त होंगे, अंग्रेजों के भक्त होंगे, क्योंकि अंग्रेजों का छत्र छाया में इन्होंने राज किया। नहीं तो अंग्रेज अटैक करके इनसे छीन लेते राज, तो अंग्रेजों की गुलामी स्वीकार की थी। आपको मैंने बताया चंद वंश में मुगलों की अधीनता स्वीकार हो चुकी थी। गढ़वाल के पंवार वंश में पहले का जो पंवार वंश रहा प्रद्युमन शाह तक, तब तक गढ़वाल के राजाओं ने किसी की भी अधीनता स्वीकार नहीं की, न मुगल वंशों की, न चंद वंश की, न किसी की, बिल्कुल स्वतंत्र रहे वो। लेकिन उत्तरवर्ती जो पंवार शासन हुआ, उत्तरवर्ती पंवार जितने भी शासक हुए, ये अंग्रेजों के राजभक्त थे, ठीक है। तो कीर्ति शाह दोस्तों, इनको सी एस आई की उपाधि मिलती है, सबसे महत्वपूर्ण है। कीर्ति शाह बहुत कम उम्र में राजगद्दी में बैठ जाते हैं, तो इनकी संरक्षिका थी महारानी गुलेरिया, ये भी महत्वपूर्ण है। इनकी संरक्षिका कौन थी? जैसे कि हमने पृथ्वीपति शाह पढ़ा ना, पृथ्वीपति शाह की संरक्षिका कौन थी? कर्णावती। संरक्षिका का मतलब ये होता है दोस्तों, पहले समय में राजा महाराजा युद्ध में कभी वीरगति को प्राप्त हो जाते थे या कभी किसी बीमारी से उनका निधन हो जाता था, तो उसमें पुत्र उनका वयस्क नहीं होता था, लेकिन राजगद्दी में बैठने का अधिकार हमेशा जेठा पुत्र को ही होता था, क्योंकि उत्तराखंड की धरती में जेठा प्रथा चलती थी। राजा का जो बड़ा बेटा होगा भैया वही गद्दी में बैठेगा, इस प्रथा को बोला जाता था जेठा प्रथा। अब बड़ा बेटा दस साल का है, पाँच साल का भैया कैसे चलाएगा वो? तो बड़े बेटे को गद्दी पर बैठाकर काज काम कोई और ही देखेगा, लेकिन नाम मात्र के लिए बच्चा गद्दी में बैठा हुआ है और उसकी संरक्षिका यानी कि पूरा मैनेजमेंट कौन कर रहा है, जो संरक्षिका है, जो उनकी माताएं, ठीक है। और जैसे बच्चा बड़ा हो जाता था तेरह चौदह पंद्रह सोलह साल का, तो फिर उसका राज तिलक हो जाता था और उसके बाद पूरी गद्दी वो संभाल लेता था। तो ये पूरी कहानी थी। तो गुलेरिया इनकी संरक्षिका थी, ठीक है। इनका जो शासनकाल है कीर्ति शाह का महत्वपूर्ण है, अठारह सौ छियासी से उन्नीस सौ तेरह तक रहा। अंग्रेजों ने इनको सी एस I की उपाधि दी। सी एस I मतलब कंपेनियन ऑफ इंडिया, ठीक है, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण है। और इसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो इनको नाइट कमांडर की भी उपाधि मिली थी इंग्लैंड में। इन्होंने प्रताप हाई स्कूल और हिबेट संस्कृत पाठशाला की भी स्थापना की थी कीर्ति शाह ने, बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट इनसे जुड़ गई। और टिहरी की जनता को पहली बार बिजली की सुविधा किसने दी थी, ये भी बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। टिहरी की जनता को पहली बार बिजली की सुविधा देने वाला राजा कौन था, तो ये कीर्ति शाह ही थे। कीर्ति नगर की स्थापना की। सभी राजा जो आएंगे ना, इन्होंने एक ना एक नगर बनाया आते जाते भाई। भवान प्रताप शाह ने प्रताप नगर बनाया, कीर्ति शाह ने कीर्ति नगर बनाया, नरेंद्र शाह आएंगे नरेंद्र नगर बना देंगे अभी, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, आपने याद रखना है। तो ये कठिन तो है नहीं, क्योंकि जो भी है ये आप कनेक्ट कर सकते हैं। कीर्ति शाह के टाइम पीरियड पे ही अठारह सौ सत्तानवे में टिहरी में घंटाघर बना था। हालांकि वो आज वर्तमान समय में टिहरी डैम में जलमग्न हो चुका है, क्योंकि पुरानी टिहरी तो डूब चुकी है, पुरानी टिहरी में ही टिहरी रियासत थी, अब नई टिहरी बसा दी गई है ना। तो यहाँ पर देखिए हमारे कीर्ति शाह ने अठारह सौ सत्तानवे में टिहरी में घंटाघर का निर्माण करवाया था, जिसकी ऊंचाई 110 मीटर थी। और ये क्यों करवाया था, क्योंकि उस समय तत्कालीन जो हमारे अंग्रेज की ब्रिटिश महारानी थी वो यहाँ पधार रही थी, तो इस इनके सम्मान में इन्होंने किया था। कीर्ति शाह ने बोला जाता है कि हिंदी टाइपराइटर का भी आविष्कार किया था, ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट इनसे जुड़े। और कीर्ति शाह के टाइम पीरियड पे ही स्वामी रामतीर्थ पधारे थे भैया, जापान की यात्रा की थी जिन्होंने, स्वामी रामतीर्थ, ठीक है। तो स्वामी रामतीर्थ ने उत्तराखंड की यात्रा की थी हमारे कीर्ति शाह के टाइम पीरियड पे। और रामतीर्थ को जापान में अंतर्राष्ट्रीय धर्म सम्मेलन में भेजने वाले जो राजा थे, पूरा खर्चा उठाया था कीर्ति शाह ने, ठीक है। तो कीर्ति शाह से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है। टिहरी का जो घंटाघर है गूगल में सर्च करके आप देख सकते हैं। तो एक हमारी भव्य इमारत थी वो जो जलमग्न हो चुकी है। हालांकि पुराना टिहरी, जो पुराना टिहरी था ना, वो बहुत खूबसूरत था, तो पुराना टिहरी आज जलमग्न हो चुका है दोस्तों। अगले जो राजा आए फिर उत्तरवर्ती पंवार शासन में, तो नरेंद्र शाह आए। तो नरेंद्र शाह का शासन था 1913 से 1946 तक। इन्होंने नरेंद्र नगर की स्थापना की दोस्तों। इनके टाइम पीरियड पे प्रजामंडल की मांग होती है, जन आंदोलन होते हैं। इनके टाइम पीरियड पे ही एक बहुत उत्तराखंड के इतिहास में काला दिन वाली घटना जिसको हम बोलते हैं रवाई कांड, ठीक है। तो रवाई कांड के समय भी यही थे राजा।
तो इन्हीं का जो उसमें बोल सकते हैं, जो इनका जो दीवान था चक्रधर जुयाल, इसी ने निहत्थी जनता पर गोली चला दी थी यमुना के तिलाड़ी मैदान में ना, जो रवाई परगने में हम पढ़ते हैं, रवाई कांड बोलते हैं जिसको, या तिलाड़ी कांड। तो भाई वहाँ पे जनता प्रदर्शन कर रही थी, राजा हमारे बाहर गए हुए थे विदेश नरेंद्र शाह, और चक्रधर जुयाल ने चला दी गोलियाँ, इसलिए तिलाड़ी घटना को हमारे उत्तराखंड का जलियांवाला भी कहा जाता है, ठीक है। और ध्यान रखेंगे इनकी भी माता थी, राजमाता थी संरक्षिका, जिनका नाम था नेपालिया, राजमाता नेपालिया बोला जाता है, ठीक है, नेपाल से थी वो। और 1925 में राजधानी स्थानांतरित भी करते हैं ये नरेंद्र नगर में, ध्यान रखेंगे 1925 में राजधानी नरेंद्र नगर बना देते हैं हमारे नरेंद्र शाह। और इससे जुड़े अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट जो नरेंद्र शाह से हैं, तो नरेंद्र शाह के टाइम पीरियड पे एक बैंक भी खुलता है, हालाँकि एक बैंक कीर्ति शाह के टाइम पीरियड पे खुल जाता है, बैंक ऑफ गढ़वाल। और कृषि बैंक की स्थापना करते हैं नरेंद्र शाह 1921 के आसपास, ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। और इनके नरेंद्र शाह के टाइम पीरियड पे ही दो कलंकपूर्ण घटनाएँ होती है जो मैं बता चुका हूँ। 30 मई 1930 को तिलाड़ी कांड, ठीक है, तो 30 मई 1930 बहुत बार पूछा जाता है तिलाड़ी कांड या रवाई कांड क्या था। और इसके अलावा दूसरी जो घटना होती है वो हमारे अमर शहीद श्रीदेव सुमन जी से रिलेटेड है। तो देशद्रोह का मुकदमा चला देते हैं क्योंकि वो प्रजामंडल में जुड़ जाते हैं, उसके साथ साथ हमारा राजशाही के अंत की मांग कर रहे होते हैं या अच्छे शासन की मांग कर रहे होते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा अत्याचार होते थे। उत्तरवर्ती पंवार शासन में क्या हुआ, राजा महाराजा विदेश यात्राओं में ज़्यादा रह जाते थे और यहाँ के जो स्थानीय कर्मचारी होते थे वो बहुत ज़्यादा अत्याचार करते थे जनता पे। अब मेन राजा चले जाएगा, शिकायत भी किससे करे जनता, है ना। जैसे रवाई कांड हुआ, अगर महाराजा यहाँ होते नरेंद्र शाह तो क्या रवाई कांड होता? नहीं होता ना। वो पूछता पहले जो दीवान था कि ऐसे ऐसे प्रदर्शन हो रहा है यहाँ पे और हम क्या करें इस पे, तो ऐसा नहीं हुआ। तो जितने भी कांड हुए ऐसे हुए, जिसमें बोला जाता है कि जो हमारा श्रीदेव सुमन की मृत्यु होती है उसमें भी ऐसा ही रहता है कुछ मामला, ठीक है। तो आपको पता है 25 जुलाई 1944 यानी कि कल का ही दिन था, 25 जुलाई 1944 हमारा क्या होता है, श्रीदेव सुमन जी की भूख हड़ताल से जेल में मृत्यु हो जाती है, ठीक है। अक्टूबर क्या होता है दोस्तों 1946 में क्या करते हैं हमारा, अक्टूबर 1946 में नरेंद्र शाह राजगद्दी को छोड़ देते हैं और अपने पुत्र मानवेंद्र शाह को गद्दी पर बैठा देते हैं। तो ध्यान रखिए मानवेंद्र शाह पंवार वंश के अंतिम शासक होंगे, 1946 से उन्नीस सौ उनचास तक बैठे। इनके टाइम पीरियड पे जन आंदोलन था बहुत ज़्यादा चरम पे पहुंच गया और फाइनली राजा को गद्दी छोड़नी पड़ी। और उसमें जो हमारा भारत आज़ाद हो चुका था 1947 में, तो टिहरी जो था दोस्तों वो उस समय तत्कालीन उत्तराखंड के क्षेत्र का चौथा जनपद बनता है। उससे पूर्व केवल तीन ही जनपद होते हैं, जनपद अल्मोड़ा, नैनीताल और पौड़ी। तो चौथा जनपद बनता है टिहरी, ठीक है। बाकी जनपद फिर बाद में बनते जाते हैं और हमारा जो टिहरी रियासत था उसका भारतीय संघ में विलय हो जाता है एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को, और ये उत्तर प्रदेश का पचासवां जनपद बनता है उस समय के हिसाब से, यूपी का फिफ्टीवां जनपद और हमारे भूभाग के हिसाब से चौथा जनपद, ठीक है। तो मानवेंद्र शाह अंतिम राजा थे, इस चीज़ का ध्यान रखना है। 1921 में देखिए नरेंद्र शाह के टाइम पीरियड में टिहरी में पहली जनगणना हुई, ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। पहली बार जनगणना कब हुई थी तो नरेंद्र शाह के टाइम पीरियड पे हुई थी 1921 में, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है दोस्तों। तो भारत संयुक्त प्रांत का पचासवां जनपद बनता है टिहरी एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को।
और इसके बाद देखिए दोस्तों हमारा जो मानवेंद्र शाह है दोस्तों, मानवेंद्र शाह लगातार टिहरी सीट से सांसद भी रहे थे और फाइनली 2007 में उनकी मृत्यु हुई थी मानवेंद्र शाह की, ठीक है। तो ये पूरा हमारा टिहरी रियासत से जुड़ा हुआ इतिहास था जो हमने डिस्कस कर लिया। इसके अलावा देखिए टैक्सेस की मैं बात करता हूँ तो पंवार शासकों के लगभग जो टैक्स थे ना वो चंद शासकों के समान थे, ठीक है। फिर भी कुछ टैक्स थे जिनके बारे में हम थोड़ा डिस्कस कर लेंगे जो महत्वपूर्ण था। तो कुछ ऐसे टैक्स है जिनकी मैं यहाँ पे डिस्कस करना चाहूँगा दोस्तों, ठीक है। जैसे कि हम बात करते हैं जूलिया नामक टैक्स इनके टाइम पीरियड पे भी था। जूलिया जो कि चंद में पढ़ा हमने, जो कि नदी पुलों पर लगता था, ये सेम एज इट इज़ था जो कि वहाँ लग रहा था, यहाँ भी था। भाग कर यहाँ पे भी था हमारा, जो कि घराटों पे लगता था, ठीक है। और इसके अलावा जितने भी टांड कर यहाँ पे भी था, सूती वस्त्र बुनकरों से जो लिया जाता था, कटक जो था सेना से, सेना के लिए लिए जाने वाला टैक्स था, ठीक है। और इसके अलावा अन्य जितने भी टैक्सेस थे वो लगभग लगभग सेम थे यहाँ पे, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा डिस्कस करने की आवश्यकता है नहीं। हालांकि हाँ, एक महत्वपूर्ण है मेजरमेंट के लिए अजय पाल ने एक मेजरमेंट सिस्टम बनाया था, ये बहुत महत्वपूर्ण है, धूली पाथा, ठीक है। अजय पाल ने धूली पाथा, पाथा उस समय एक मापन इकाई थी, तो धूली पाथा नामक जो मापन इकाई थी इसकी शुरुआत किसने की थी? अजय पाल ने। धूली पाथा या धर्म पाथा भी इसको बोला गया, ठीक है। तो पाथा उसमें एक निश्चित मापन का एक बर्तन होता था, तो लोगों ने क्या किया, उसमें धांधली शुरू कर दी, देते समय कम देना और लेते समय पूरा लेना। अजय पाल को इसका पता चला तो उसने बोला कि एक ऑफिशियल हम पाथा का निर्माण करेंगे, राज दरबार की मोहर वगैरह होगी जिसमें, और इसी का उपयोग सबको करना पड़ेगा, तो इसीलिए इसको बोला गया धर्म पाथा, ठीक है। तो ये अजय पाल के टाइम पीरियड पे इसका, इसकी शुरुआत होती है, ठीक है। अन्य कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है जो कि गोरखा हमारे गढ़वाल के परमार शासकों से जुड़े हुए हैं, उनको थोड़ा डिस्कस करते हैं हम। जैसे कि रचनाओं से क्वेश्चन बन जाता है कि रचनाएं, जैसे कि फतेह प्रकाश, जैसे मैंने बोला रतन कवि की रचना थी। रामायण प्रदीप नामक एक रचना होती है, रामायण प्रदीप, जो कि रचित की थी किसने, मेधाकर शर्मा ने, ठीक है। इसको आप नोट कर लें। इसके अलावा कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रेम पथिक, पंवार शासन उत्तरवर्ती, तो प्रेम पथिक, तो ये तोताराम गैरोला की रचना है, ठीक है, महत्वपूर्ण है तोताराम गैरोला। इसके अलावा दोस्तों कीर्ति विलास सदानंद डबराल जी की रचना है। मानोदय काव्य बता चुका हूँ मैं आपको, भरत कवि। इसके अलावा गढ़ राजवंश काव्य, ठीक है, महत्वपूर्ण एक रचना रह गई जो बता नहीं पाया मैं आपको, गढ़ राजवंश काव्य। तो गढ़ राजवंश काव्य जो लिखा था ये हमारा मोलाराम ने लिखा था। किसने लिखा था? मोलाराम। मोलाराम महान चित्रकार था, ठीक है, ध्यान रखेंगे अपने टाइम पीरियड का, पंवार वंश का महान चित्रकार था। मोलाराम सुनार जाति का था। क्वेश्चन ये भी बन चुका है आयोग में कि किस जाति का था या पा, इसका पारंपरिक पेशा क्या था, तो ये सुनार का पेशा करते थे मोलाराम के वंशज।
और इसके अलावा मोलाराम से और क्वेश्चन भी बनते हैं कि मोलाराम की कौन कौन सी रचनाएं हैं, तो ये आपको कला संस्कृति वाली रचना में मिल जाएगा जब चित्रकला की हम बात करेंगे। इसके अलावा जहांगीर विनोद नामक एक रचना भी हमारी बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, क्योंकि जहांगीर से बहुत अच्छे संबंधित थे हमारे जो मध्यवर्ती पंवार शासक थे। तो जहांगीर विनोद जो रचना है ये भी हमारे भरत कवि की है। बोला था कि भरत कवि इसी के दरबार में था, भरत कवि को गढ़वाल भेजने वाला जहांगीर था, ऐसा बोला जाता है, ठीक है। इसके अलावा गढ़वाल की दिवंगत विभूतियाँ बहुत पूछा जाता है, गढ़वाल की दिवंगत विभूतियाँ जो कि भक्त दर्शन की पुस्तक है। और गोरखनाथ एंड कन्फटा योगीज, ये जॉर्ज फ्रेजर की एक बुक है, इसको भी आप नोट कर लेंगे। और एक और महत्वपूर्ण है दोस्तों, एक है कि गोरखवाणी, ठीक है। तो गोरखवाणी जो रचना है दोस्तों, तो गोरखवाणी जो रचना है ये हमारी किसकी है, सुदर्शन शाह की, गोरखवाणी सुदर्शन शाह, ठीक है। तो कुछ महत्वपूर्ण रचना है, इनको आपने याद रखना है। इसके अलावा कुछ एडिशनल पॉइंट और बनते हैं, जैसे कि एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है कि टिहरी में रेड क्रॉस सोसाइटी कब स्थापित हुई थी। टिहरी में रेड क्रॉस सोसाइटी भी स्थापित हुई थी 1934 में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। पुराना दरबार मैं आपको बता चुका हूँ, पुराना दरबार जो महल बनाया था किसने बनाया, सुदर्शन शाह ने 1848 में ये बनाया था। गढ़ राज्य की थोड़ा यहाँ पे हम बात करेंगे दोस्तों, तो गढ़ राज्य में जो सर्वोच्च मंत्री होता था उसका नाम था मुख्तार। और गढ़ राज्य में जो राजधानी की सुरक्षा करते थे ना उसको गोलदार कहा जाता था। राजधानी के आसपास की एरिया में जो सुरक्षाकर्मी होते थे उनको गोलदार कहा जाता था, ये आपको याद रखना है। परगनों में जो सैनिक शासक होते थे उनको फौजदार कहा जाता था, ये भी याद रखना है आपने, ठीक है। और परगनों में राजस्व वसूली का काम थोकदार करते थे, उनको कमीण या सयाना भी कहा जाता था, ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। पंवार शासकों की आय का मुख्य स्रोत क्या था, तो भूमि कर था, ये भी क्या था, भूमि कर था, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों और अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट की हम बात करते हैं दोस्तों, तो जेठा प्रथा थी पंवार वंश में, यानी कि राजा का पहला पुत्र ही राजा बनेगा, मतलब बड़ा पुत्र ही, ये भी आपने याद रखना है। परगनों में कौन सा अधिकारी था, तो फौजदार था, ये भी याद रखना है आपने, ठीक है। देखिए एक महत्वपूर्ण पॉइंट और बन जाता है कभी-कभी कि पंवार वंश में जो सेना को वेतन देने वाला अधिकारी था, सेना जो होती थी ना, सेना को जो तनख्वाह देता था, वेतन देने वाला अधिकारी था, उसका नाम क्या था, तो उसको बक्सी कहा जाता था, ठीक है। क्या कहा जाता था, बक्सी, ये भी याद रखिएगा, महत्वपूर्ण पॉइंट है ये भी। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हमारे बन चुके हैं पूरे पंवार वंश से, गोरखा शासन से हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिए। अभी भी टॉपिक बहुत लंबा हो सकता है दोस्तों, अगर मैं बताऊँ यहाँ पे तो टॉपिक बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो इतना लंबा हम यहाँ पे पढ़ेंगे तो बहुत ज़्यादा बर्डन हो जाता है हमारा, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, अगला जो टॉपिक आएगा ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल और आधुनिक इतिहास जो है उत्तराखंड राज्य का, उसको कवर करते हुए इस अध्याय तीन को, परीक्षा के अध्याय तीन को समाप्त करेंगे। तो इन सभी पॉइंट्स को जो मैंने बताया दोस्तों, उनको आप नोट कर लें। जल्दी मिलेंगे आपको नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक आप लोग अच्छे से अपनी स्टडी करें, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय उत्तराखंड।